इस वीडियो में हम बात करेंगे लिम्ब बड फॉर्मेशन और लिम्ब फॉर्मेशन के बारे में। लिम्ब यानी कि जैसे कि हमारे हाथ पैर होते हैं, जब हम एम्ब्रियोनिक स्टेज में होते हैं तब हमारा जो हाथ पैर है इसका फॉर्मेशन स्टार्ट होता है लिम्ब बड से। एक स्पर्म और एक एग के फर्टिलाइजेशन के बाद बनता है जाइगोट। जाइगोट का होता है डिवीजन। डिवीजन होके एक एम्ब्रियो बनता है। एम्ब्रियो बनते समय जाइगोट से डिवाइड करके थ्री जर्म लेयर्स बनते हैं। सबसे बाहर का जो लेयर है उसे कहते हैं एक्टोडर्म, सबसे अंदर रहता है एंडोडर्म और बीच में रहता है मेसोडर्म। एक्टोडर्म से बनता है हमारा स्किन और हमारा नर्वस सिस्टम। नर्वस सिस्टम में सबसे पहले बनता है न्यूरल ट्यूब। एंडोडर्म से बनता है हमारा गट। मेसोडर्म से हमारे बहुत सारे इंटरनल ऑर्गन्स बनते हैं। मेसोडर्म डिफ्रेंशिएट होके दो टाइप का मेसोडर्म बनाता है। ये जो बंच ऑफ सेल्स हैं न्यूरल ट्यूब के पास, इसे कहते हैं सोमाइट सेल्स, जो मेसोडर्म से ही बनता है, और दूसरा है लेटरल प्लेट मेसोडर्म सेल्स। इसके बीच में एक कैविटी बनता है, इसे कहते हैं सीलोम। ये जो सोमाइट्स हैं ये न्यूरल ट्यूब के आसपास हमें देखने में मिलता है। जो चिक एम्ब्रियो को अगर हम ऑब्जर्व करें तो ये नंबर ऑफ सोमाइट्स को देख के हम डिसाइड कर सकते हैं कि चिक एम्ब्रियो कौन से स्टेज में है या फिर कितने आवर्स का वो एम्ब्रियो है। तो somite cells in future differentiate होता है मसल प्रीकर्सर सेल में, और लेटरल प्लेट मेसोडर्मल सेल से बनता है स्केलेटल प्रीकर्सर यानी कि स्केलेटन। ये दोनों मिलके बनता है लिम्ब बड, क्योंकि लिम्स में, हमारे लिम्स में मसल्स भी होते हैं और बोन्स भी होते हैं। बोन्स बीच में रहता है, उसके सराउंड करके रहते हैं मसल्स। तो ये है हमारा एम्ब्रियो जिसके अंदर लिम्ब बड का फॉर्मेशन हुआ है। लिम्ब बड का जो सबसे आउटर मोस्ट लेयर है वो होता है एक्टोडर्म का। सबसे outer most layer of limb bud ectoderm से बनता है और अंदर रहता है दो टाइप का मेसोडर्म। इसे कहते हैं हेटेरोजेनस मेसेनकाइम्स, यानी कि mixture of two types of mesodermal cells, somite cells and lateral mesodermal cells. Limb bud mainly तीन हिस्सों में डिवाइडेड होता है। लिम्ब बड का सबसे आउटर लेयर जो कि एक्टोडर्म से बनता है उसे कहते हैं apical ectodermal ridge, A E R. A E R यानी कि एपिकल एक्टोडर्मल रिज के ठीक पीछे दूसरा लेयर रहता है, उसे कहते हैं प्रोग्रेस जोन और जोन ऑफ प्रोलिफरेशन। ये बनता है मेसेनकाइम सेल से यानी कि मेसोडर्मल सेल से।
लिम्ब बड के पोस्टीरियर एंड में एक और रीजन रहता है जो यहाँ पर रेड में दिखाया गया है। उस रीजन का नाम है जोन ऑफ पोलराइजिंग एक्टिविटी, यानी कि ये पोलराइज करता है। ये जोन जहाँ पर प्रेजेंट होता है वो होता है पोस्टीरियर एंड। तो ये तीन रीजन हमारे पास प्रेजेंट है, जिसमें से प्रोग्रेस जोन जो मेसेनकाइम सेल से बना हुआ है वो हाईली प्रोलिफरेटिंग है, यानी कि ये डिवाइड करके बढ़ता रहता है। ये बढ़ने की वजह से लिम्ब बड का जो वॉल्यूम है, जो लेंथ है, वो भी बढ़ने लगता है और धीरे-धीरे एक लिम्ब बनाता है। इस लिम्ब का बीच में बनता है बोन्स, यानी कि स्केलेटन, जो कि बनता है लैटरल प्लेट मेसोडर्म से, और सोमाइट से बनता है हमारे मसल्स। पूरा लिम्ब बनने के बाद हमारे डिजिट्स यानी कि जो उंगलियां होती हैं वो सबसे पहले जुड़े होते हैं एक दूसरे के साथ। उनके बीच में होता है एपोप्टोसिस यानी कि प्रोग्राम्ड सेल डेथ। इसकी वजह से डिजिट्स एक दूसरे से अलग हो जाते हैं और लिम्ब फॉर्मेशन कंप्लीट होता है।